बलुआ के जाने माने स्वर्ण व्यवसाई को अग्यात अप्राधियों ने मारी गोली घायल व्यक्ति का चल रहा है उपचार आपको बता दे बलुआ थानाक शेत्र के बलुआ पंचायत के वार्ड नंबर 6 में बीते रात के सारे 9 बजे कुछ बाइक सवार अग्यात अप्राधियों ने बलुआ के जाने माने स्वर्ण व्यवसाई को गोली मार कर मौके से फरार हो गए जानकारी अनुसार उक्त स्वर्ण व्यवसाई बलुआ थानाक शेत्र के बलुआ पंचायत वार्ड नंबर 6 निवासी उधव थाकुर के पुत्र मुकेश थाकुर बताया जाता है जो बलुआ बजार स्थित दुर्गा मंदिर के पीछे स्वर्ण का दुकान करते हैं उक्त स्वर्ण व्यवसाई जाने माने व्यवसाई में से एक है जो सब दिन की तरह दीते कल यानी शनिवार को भी वह अपने दुकान को बंद कर धर लोट रहे थे जिस प्रम में उनके घर से ठीक सो कदम पीछे नरसिंध थान के समीप किसी अपराधी ने उसका पीछा कर उ जिसमें एक गोली अपराधी से चूप जाने के बाद दूसरी गोली स्वर्ण व्यवसाई को उसके कमर के रीड में लग दी जिसके बाद स्वर्ण व्यवसाई अपने बाइक से गिर पढ़ा और मौके पर बेहोश हो गया गोली की आवाज सुनकर ग्रामीन मौके पर पहुंच कर देखा तो स्वर्ण व्यवसाई सड़क पर नीचे गिरे हुए हैं जिसके बाद उसके परिजन सहित लोगों ने आनन फानन में वीरपूर अनुमंदलिय अस्पताल लाया गया जहां चिकिटसक ने स्थिती को देखते हुए और गोली कमर के रीड में फसे रहने के कारण उससे बहतर इलाज के लिए बाहर रहफा कर दिया अजित दुए अजित शुए अजित दुए अजित आज़ा आज तीन आजमी मोटर सेखिल के गया एक मुटर सेखिल पर तीन आजमी था आजे मोबलन अमली थान है उससे पूरा अमना बतवाह आ रहा था और है दो आजमी आया उसके पहले उसको कुछ ने किया उजभा यारा अजगा उजवारा ऩोब शलंचे और यह कि रोको क्रावषल नहीं उसको पिछेशी किछ new Li माति अजित अजित एक गोली मारा तो फिर दूसरा को दुस्रा गोली एक किया द़ेद है कि अजिए मृतै कर किस चीज का दुकान करते हैं सोना चानी का परसासन अभी तक कुछ नहीं कि बंद किये हैं सब अपने सुएक्छा से बंद किया है कि परसासन कुछ करें कि अपने घर जा रहे ते रात के करीब नौ बजे रास्ते में उनको कुछ अग्यात अपर्टरियों में द्वारा गी रही है जिसके सुचना मिलते ही ठाना पर भारी वहां जाकर अपने संधान प्राराम करती हैं हम लोग अपायाद दर्ज करके टेक्निकला में संधान भी कर रहे हैं जनकि जब इसके निकाल होगी है जितने बजार में जो चौप पर उसे सिट्वी पूटे जाए जिचार्जे का हम लोग देख रहे हैं कुछ हम लोग को इसमें सुत्र पता चल जाएगा